हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का टॉपिक 8 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे दक्कन में सूफियों की सामाजिक और राजनीतिक भूमिका के बारे में। दोस्तों, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और पीछे कई बार MA History MHI-06 के Exam में ये टॉपिक आया है आपके Exam के अंदर में, जहां पर हमें नॉर्मली इसका आंसर किस प्रकार से देना है कि दक्कन जो पूरा वो एरिया था उसके अंदर में सूफियों का बहुत ज़्यादा दबदबा रहा। ठीक है, सूफी संत हुआ करते थे, इस्लामिक धर्म के तरह से मान लो प्रचारक जो इस्लाम धर्म को प्रचार प्रसार करते थे। तो सूफी संतों का कहीं ना कहीं इम्पैक्ट हमें देखने के लिए मिलता है, कहाँ पर? तो सामाजिक स्तर पर और राजनीतिक स्तर पर। तो उनका इम्पैक्ट, उनका क्या रोल रहता है, किस प्रकार का इम्पैक्ट हमें देखने के लिए मिलता है, इस क्वेश्चन के अंदर में सिंपल सा हमें ये आंसर लिखना है। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर कहीं पे भी कोई कन्फ्यूजन रहता है, डाउट रहता है, तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, डायरेक्टली Join कर सकते हो और मुझसे अपना डाउट क्लियर कर सकते हो, नहीं तो आप कमेंट करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँ कि हम यहाँ पे सूफियों के बारे में बात क्यों कर रहे हैं। ठीक है, सूफी परंपरा के बारे में हमें डिस्कस करने की जरूरत क्यों क्यों है यहाँ पे जरूरत? तो सूफी होते कौन है, पहले इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सूफी एक प्रकार के संत हैं। ठीक है, मान लो जिस तरह से हमारे यहाँ पे बाबा बाबा है ना, उसी तरह से सूफी संत हुआ करते थे जो इस्लाम धर्म के प्रचारक के काम करते थे। ठीक है, वो मोहम्मद पैगंबर के जो मैसेज हुआ करते थे ना, वो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते थे, लोगों को ज्ञान देते थे। इस तरह का काम नॉर्मली किया जाता था सूफियों के द्वारा में। तो इस्लाम धर्म के अंदर में दो सबसे बड़े पोस्ट होते हैं। पहला पोस्ट को हम कहते हैं खलीफा। ठीक है, खलीफा, खलीफा क्या कहा जाता है, खलीफा किसे कहा जाता है? तो वो इस्लाम धर्म का रक्षक के तौर पर, ठीक है, प्रोटेक्टर के तौर पर जाना जाता है कि खलीफा है। अगर कुछ भी इस्लाम धर्म के अंदर में रूल रेगुलेशन चेंजेस करना है ना, कुछ नया ऐड करना है, तो सबसे बड़ा पावर रहता है खलीफा के पास। और खलीफा के पतन होने के बाद, जो आपको मैंने पीछे बताया था कि किस तरह से खलीफा का पतन हुआ, ठीक है, किस तरह से ब्रिटिश सरकार का भी उसमें रोल रहता है। ठीक है, खलीफा का जैसे ही पतन होता है वहाँ पे कोई नया शासक नहीं उभरता है। ठीक है, खिलाफत जो आंदोलन चलाया गया था ब्रिटिश सरकार के खिलाफ में खलीफा के पतन होने के बाद, तो खलीफा जब नहीं है तो खलीफा के गैर मौजूदगी में जो पूरी पावर आती है ना, वो सूफियों के पास आ जाती है। तो यहाँ पे दूसरा जो केंद्र, पावर का केंद्र के तौर पे सूफियों को देखा जाता है। अब ये सूफी काम क्या करते हैं? देखो, खलीफा द्वारा किसी व्यक्ति को कह दिया जाए कि ये बंदा इस जगह का राजा है, ठीक है, तो उसको ना पूरी कायनात, मतलब उनके हिसाब से पूरी कायनात उसको राजा बनाने में लग जाती है, क्योंकि उसको मेन लीडर ने बोला है कि ये राजा है। ठीक है, तो ये चीज़ें होता है। ठीक है, उसी तरीके से क्या होता था, अगर सूफी बोल देना किसी व्यक्ति को कि ये बंदा ये है, तो उसको भी पूरी कायनात मिल जाती थी उस चीज़ को पूरा करवाने में, और उसकी बात को, सूफियों की बात को कोई टाल नहीं सकता था। ये उनके पास खास पावर होती थी। रीज़न क्या होता था कि उनके प्रति धार्मिक विश्वास होता था सूफियों के प्रति, उनको खुद ही डायरेक्ट भगवान का मैसेंजर माना जाता था कि भगवान ने उन्हें बनाया है, ठीक है, भगवान का वो काम कर रहे हैं, तो वो झूठ थोड़ा ना बोलेंगे, गलत थोड़ा ना बोलेंगे, क्या पता भगवान की इच्छा यही हो। तो ये चीज़ें ऐसी रहती थी। चलिए हम थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं और उसको समझते हैं कि किस प्रकार से चला पूरा।
तो देखो, सूफियों की जब हम बात करते हैं, ठीक है, सूफी परंपराओं की बात करते हैं, तो मध्यकालीन भारत के अंदर में सूफियों को राजनीतिक वैधता प्रदान करने के लिए जाना गया। ठीक है, मध्यकालीन भारत के हम पूरे टाइम पीरियड की बात करें, जिसमें भारतीय इस्लामिक जगत के अंदर में कि कौन राजा बन सकता है कौन नहीं बन सकता, तो ये अधिकार था कि राजनीतिक वैधता जो सूफियों से ले लिया जाए। ठीक है, अगर मान लो कोई शासक है वो किसी पे हमला करने जा रहा है, ठीक है, वो राजा बनेगा या नहीं बनेगा, अगर किसी सूफी परंप किसी सूफी संत ने, ठीक है, उस उन्होंने बोल दिया, जैसे मान लो निजामुद्दीन औलिया के पास गया, उन्होंने बोल दिया कि भैया आप राजा बनोगे, ठीक है, तो ये बात ना लोगों में पूरी तरह से फैल जाएगी कि ये राजा बनेगा। ठीक है, तो उसके कारण से वो चीज़ें भी होती थी और वो असली में राजा बनता था। ठीक है, मतलब उस तरह से उसको एक सपोर्ट मिल जाता था कि भाई उसने भी बोल रखा है मेरे, वो सपोर्ट में है। ठीक है, तो लोग वहाँ पे और सपोर्ट में आते थे और वो राजा बनता था। तो इस तरह से उनका राजनीतिक भूमिका यहाँ पे हमें सूफियों को देखने के लिए मिलता है। सूफियों के प्रति इतना विश्वास क्यों था? तो पहली चीज़ ये होती थी कि आध्यात्मिक शक्ति उनके पास क्या होता था, आध्यात्मिक शक्ति एक कारण बना, ठीक है, जिसके कारण से उनको माना गया कि भाई वो इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ ये रहता है कि बरकत, ठीक है, उनको ये माना जाता था कि भाई ये क्या है, मैसेंजर है भगवान के, तो, तो बरकत मिलेगा, ठीक है, फ़ायदा मिलेगा, प्रॉफिट होगा, बरकत होगा। और सीधे संबंध ईश्वर के साथ क्या है, सीधे संबंध है, ये भी एक रीज़न बनता है। ठीक है, कि भाई वो ईश्वर को तो डायरेक्ट जानते हैं भगवान से, तो यार उनका मिल रोज़ का मिलना जुलना है, तो वो गलत थोड़ा ना बोलेंगे, झूठ थोड़ा ना बोलेंगे। और मेन चीज़ क्या होता था, इनका ना पूरा प्रसिद्धि विश्व विश्व स्तर पर प्रसिद्धि होता था, सामाजिक स्तर पर प्रसिद्धि होता था, ठीक है, जिसके कारण से इसको ऐसा किया जाता था। आज के समय में अगर ये एग्जाम्पल लेके चलेंगे तो आज के समय में जितने भी बाबा है ना, इलेक्शन के समय में सारे नेता बाबाओं के पास मत्था जाके टेक रहे होते हैं। रीज़न क्या होता है कि वो जानते हैं कि ये जो जितने भी भीड़ है ना जनता की, वो बाबा के कंट्रोल में है। अगर बाबा बोल देंगे ना कि इसको वोट देना है तो वो उसी को वोट देंगे। अगर इसके बारे में आपको अगर जानना है तो पीछे की कई सारी न्यूज़ देख लीजिए उठा के, जिसको आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से बाबा का प्रचलन रहा। बाबा का नहीं देखना न्यूज़ कोई दिक्कत नहीं है, आश्रम जो मूवी आई थी वो देख लीजिए, वहाँ पे आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे रोल आपको समझ में आएगा। बस वहाँ पे उस बाबा की जगह पे सूफी जो संत हुआ करते तो उनको इमेजिन कर लीजिए। अगर बाबा ने बोल दिया कि इस वाले बंदे को जिताना है, जैसे बॉबी देओल कहता है आश्रम मूवी में वेब सीरीज़ के अंदर में कि इस बंदे को सपोर्ट कीजिए, और वही बंदा जीत जाता है इलेक्शन में, सीएम बन जाता है। ठीक है, तो सेम चीज़ यहाँ पे भी रोल एप्लीकेबल होता है। ठीक है, और दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या देखा जाता था कि औपचारिक तौर पर जो मेन पावर होता था खलीफा के पास होता था, किसी को भी सपोर्ट करने का, किसी को भी शासक बनाने का। पर अनौपचारिक तौर पर, ठीक है, जो सूफी संत हुआ करते थे उनके पास भी पावर होता था। ठीक है, तो इस तरह से ये चीज़ें मानी जाती थी। और मेन चीज़ क्या होता था, देखो जैसे अगर कोई भी सूफी ने अगर अनाउंस किया कि भैया मैं इस ए बंदे को सपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है, ये राजा अगला बनने वाला है, तो उसके खिलाफ ये माना जाता था कि इस बंदे को तो खुद भगवान ने चुना है। ठीक है, क्योंकि सूफी जो है मोहम्मद मोहम्मद पैगंबर का मैसेंजर है, ठीक है, संदेश वाहक है, वो पूरे उनके संदेश को फैला रहा है, तो क्या पता उसको भगवान ने चुना है, तो उसके खिलाफ कोई भी विद्रोह करने का नहीं सोच सकता था, कोई हमला करने का नहीं सोचता था। ठीक है, कोई भी इस्लामिक बंदा बिल्कुल भी हमला नहीं कर सकता था, गैर इस्लामिक भले करे पर वो नहीं कर सकता था।
और अगर मान लो सूफी का किसी को साथ मिल गया, ठीक है, और वो विद्रोह कर रहा है, तो उसका विद्रोह भी सफल होता था, लोग उसकी मदद करते थे, भले उसके राज्य के बंदा हो ना वो भी मदद करने लग जाता था, क्योंकि उसको ये लगता था कि भैया अगर उसने मदद कर दिया है ना, उसने अगर बोल दिया हाँ तो मतलब ये बंदा सही कर रहा है, ठीक है। तो ये रीज़न देखा जाता था, ठीक है, समझ में आ रहा है। ये तो पूरा इस तरह चलता है। यहाँ पे एक इंसिडेंट मैं आपको बताता हूँ, बहमनी राज्य के बारे में आपने पढ़ा था पीछे वाले में, जब मैंने विजयनगर साम्राज्य आपको पढ़ाया था। बहमनी राज्य के अंदर में क्या हुआ, मोहम्मद जो तुगलक शासक थे, ठीक है, तुगलक शासक के विरुद्ध हसन बहमन ने, ठीक है, पूरा विरोध कर दिया, ठीक है, विरोध किया तेरह सौ सैंतालीस में, ठीक है, तेरह सौ सैंतालीस में किसने, हसन बहमन ने, ठीक है, और किसके खिलाफ, तो तुगल शासकों के खिलाफ में। और एक टाइम की ऐसी बात, ये घटना रही कि निज़ामुद्दीन औलिया के दरगाह पर, ठीक है, दो जने जाते हैं, ठीक है, एक तो तुगलक शासक जो था वो जाता है, ठीक है, और दूसरा जो था वहाँ पे हसन जो था, हसन वो भी पहुँचता है तुगलक के दरबार पे। तो जब तुगलक निज़ामुद्दीन औलिया के दरबार पे, सॉरी, अब जैसे मान लो ये उनका दरबार था, तो जिसमें निज़ामुद्दीन जो तुगलक शासक थे वो पहले अंदर जाते हैं और जाकर वहाँ पे भेंट करके बाहर आ रहे होते हैं, ठीक है। तो वो कहते हैं कि एक राजा आया है, ठीक है, दूसरा राजा बाहर इंतजार कर रहा है बनने के लिए, इस तरह से वो कोड वर्ड में बोल देते हैं, ठीक है। और बाहर कौन इंतजार कर रहा होता है, तो हसन, ठीक है, वो इंतजार कर रहा होता है, ठीक है, और हसन फिर जाता है उनसे मिलता है। तो ये जो बात थी ना कि एक राजा बाहर खड़ा है और एक राजा अंदर आया है, उस समय तक हसन कुछ नहीं था, ठीक है, कोई नहीं था, उसको कोई नहीं जानता था। पर जैसे ही ये जैसे ये बोला जाता है तो उसके लोगों के मन में बन जाता है कि इन्होंने खुद चुना है हसन को करने के लिए। अब हसन जो भी कर रहा है ना वो अपने आप ही सब कुछ सही हो जाता है, लोग वहाँ पे सपोर्ट करने के लिए आ जाते हैं। वो ये हो जाता है कि मतलब अगर गलत भी कर रहा है तो वो सही ही होगा, ये लोग मानकर चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो हसन द्वारा यहाँ पे विद्रोह किया जाता है, जहाँ पर बहमन जो शासन था, व्यवस्था था, बहमन राज्य था, उसकी स्थापना यहाँ पे हसन के द्वारा की जाती है, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। तो इस तरह से था। और सूफियों के साथ में एक चीज़ होती थी, अगर किसी को सपोर्ट मिल गया तो उसके खिलाफ कोई विद्रोह करने की भी कोशिश नहीं करता था कि यार उसके खिलाफ विद्रोह किया जाए, उसके खिलाफ कोई युद्ध का आह्वान किया जाए। तो इस तरह से ये भी चीज़ें रहती थी, तो एक बेनिफिट यहाँ पे रहता था। तो ये राजनीतिक एंगल आपको समझ में आता है। अगर मैं यहाँ पे सामाजिक एंगल की बात करूँ कि सामाजिक एंगल क्या रहा सूफियों का, तो सूफियों का उपदेश देने का मेन कार्य होता था समाज के अंदर में धर्म की स्थापना करना, ठीक है, धर्म का प्रचार प्रसार करना, ये मेन इसका मोटिव रहा, ठीक है, कि भाई हमें क्या करना है, इस्लाम धर्म को पूरे जगत में फैलाना है। रीज़न क्या है कि हम किसके भक्त हैं, तो मोहम्मद पैगंबर के भक्त हैं, ठीक है। अब पैगंबर का क्या फैसला था भाई कि पूरे इस्लाम जगत को पूरे विश्व में प्रचार प्रसार होना चाहिए, विस्तार होना चाहिए, तो उसी के लिए कार्य करते थे सूफी के द्वारा। सूफी का कार्य करने का तरीका क्या था, तो ये बाबाओं की तरह प्रवचन नहीं देते थे, ये गीतों के जरिए, संगीतों के जरिए, ठीक है, अलग अलग तरह के चीज़ों के जरिए, जो सूफी गाने होते थे ना, ठीक है, कविताएं होती थी, गाने होते थी, गीत होते थे, उनके माध्यम से जो वो मोहम्मद पैगंबर के मैसेज हुआ करते थे, जो संदेश हुआ करते थे, वो लोगों तक पहुंचाते थे, उन लोगों के मन में बैठाते थे, ठीक है। तो ये इनका कार्य रहता था, ठीक है। नॉर्मली इनका जो मेन मोटिव रहता था वो लोगों को उपदेश देने का, वो निर्धनों को देते थे, ठीक है, निर्धनों को शिक्षित करने का, अशिक्षितों को, गैर मुस्लिमों को, मुस्लिम लोगों को, ये नाई धुनाई जितने भी छोटे जो सम्मिलित जाति थे ना, उनके ऊपर में इनका मेन फोकस रहा। और इनका जो आधार रहा था प्रचार प्रसार का, वो साहित्य लोकगीत के उतर पर रहा। और जिस जगह पे जाते थे ना, उसके लोकल गीतों को ही, गीतों के जरिए, उनके लोकल भाषा के जरिए ही अपना प्रचार प्रसार करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये पूरा सूफी सामाजिक राजनीतिक दोनों की भूमिका रहती है। पहले मैंने राजनीतिक बताई है, बाद में मैंने सामाजिक बताई है। दोनों के टॉपिक के ऊपर में क्वेश्चंस बनते हैं। सूफी परंपरा को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार दोबारा से वीडियो देखिए, समझ में आ जाएगा। अगर फिर भी नहीं आ रहा तो एक बार बुक का भी हेल्प लीजिए, फिर भी नहीं आ रहा then you can contact to me, I will try to tell you the understand, मतलब मैं कोशिश करूँगा आपको समझा देने का, I will try to make you understand, ठीक है। सिंपल सी बात कहूँ तो ये। और अगर आपके लिए कोई सजेशन हो, ठीक है, अगर आप मुझे कोई सजेशन देना चाहें कि कौन सा टॉपिक और मुझे ऐड करना चाहिए, अगर कोई आपके पास टॉपिक हो MHI-06 का जिस पे अभी तक वीडियो नहीं आई है, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। और जो भी सजेशन हो थोड़ा जल्दी दीजिएगा, क्योंकि आज भर का ही टाइम है, हाँ, दो सितंबर को आपका Exam है, ठीक है। तो मैं जल्दी जल्दी जितना ज़्यादा टॉपिक करवा सकूँ, मेरे कोशिश करूँगा मेरे हाथ में जितना हो। तो friends thank you so much for watching, thank you so much for listening me. अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है और आपके लिए वैल्यूबल है तो अपने वीडियो को, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Bye bye, take care, all the best.